हलो दोस्तों ये देखिए आज हम बनाने वाले हैं एक करी और एक करी बनाने के लिए हम लोग दस अंडा लिये हैं और इस दसों अंडों को हम वाइल होने के लिए गैस पे रख दिये हैं अब देखिए अंडा के साथ साथ उसी के साथ पानी भी डाले हैं और उसमें हम बीशी उबाल भी आ जाएगा और जल्दी भी हो जाएगा और जब तक अंडा बॉयल होगा तब तक हम प्याज काट लेते हैं यह देखिए प्याज ले लिए दस प्याज लिए हैं टमाटर है मिर्च है इस अब काट करके हम रेडी कर चुके हैं और काटने के बाद देख सकते हैं कितना अच्छे कटा है जब तक हम प्याज करते काटे तक-अंडा भी बहुत अच्छे से ब्वायल हो चुका है अब हम इस अंडे को चील लेंगे छीलने के बाद देख सकते हैं कैफा दिख रहा कितना फंदा चीलने के बाद यह स्टें हम थोड़ापक कट लगा देंग कट लगाने फिर क्या होगा कि अंडा जब फ्राई करेंगे तो अच्छे फिर हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा अंडे को फ्राई कर लेंगे कट लगाने के बाद देखिए तेल रख दिये थे गर्म होने के लिए उसके बाद अंडा उसमें हम डाल दिया है अंडा कुंदार लेवल का होगा अब देखते हैं एक ऐसा देखरा एक टरफ हमाद ही कुकर गैस पे चड़ा दिये है देख सकते हैं तेल डाल के मिर्चा डाल की मिर्चा जब तक तहोड़ा गर्म हो रहा है। तक फॉदेन में पर्मortalगक भी जालेंगे में प्यास को च कुछ proposed Chinese शेगल जाया गया संदार निवल में देख सकते हैं लगवग दूर्षी धाई चम्मच हम नमक डालेंगे एक चम्मच दो चम्मच और यह थोड़ा और धाई चम्मच हम नमक डाल दिया है और अच्छे से चला देंगे हमारा कुछ टाइम बात देख सकते हैं तर देंगे मसाला ढ़ने राजेश न के प्रिश्के मसाला और हमीट नकलर में नेच्ट को हुआ फोड़ा साव्ड्र मिर्च ठावडर डने जिसे हमारा कलर होगा स्वांथ होगा वह का मैं सन्दार पाद में हम ट्माट DR डालेंगे ट्माटर बाद में डालने पिए चीज रोगा कि हमारा ग्रेवी va बिलकोश संदार बनेंगा स्वाद अलग हो जाएगा सात में ही डालेंगे तो तोड़ा उतना क्षेंद अनुफार नहीं होगा देख सकते हैं कि इतना संदार हो रहा है फ्राई होने के बाद साब कुछ होने के बाद अंदा हमारा तयार है देख सकते हैं क्या संदार लाजवाब ग्रेवी दिख रहा है कि मज़ा आजाएगा खाने में क्या ही बताना ऐसे ही आप लोग घर पे बना के ट्राइब करिए बनाने के बाद अब इसको हम सर्व करते हैं चलिए अब देखते हैं क्या ग्रेवी यह तिक हम संदार लेवल का अब हमारा थाली में चावल निकला निकला चुका है उसमें अब हम अपना जो एक करी बनाए हैं देख सकते हैं कितना संदार सर्व कर रहे हैं सब दो दो अंदेब वाव क्या घजब तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को फालू करें यूटूब पे हैं तो सब्सक्राइब करें करें तो सब्सक्राइब